इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दभाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दभाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले। यह मस्तिश्क में रासायनिक संदेश्वा हकों को अवरूत करके काम करता है जो हमें बताते हैं कि हमें दर्ध है। यह रुमेटी इट गठिया और पुराने औस्टियो और्थराइटिस जैसी स्थितियों में या दंथ यानि की दांथ से संबंधित सरजरी के बाद भी दर्ध को दूर करने में मदद कर सकता है। इसे सबसे अधिक लाःप प्राप्ट करने के लिए निर्धारत किया गया है। आवश्षक्ता से अधिक या अधिक समय तक न ले क्यूंकि या खतरनाक हो सकता है। सामानित तौर पर आपको कम से कम समय के लिए काम करने वाली सबसे कम खुराक लेनी चाहिए। यह आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने और बहतर अधिक सक्रिय जीवन की गुनवत्ता प्राप्ट करने में मदद करेगा। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुछलें या तोड़ें नहीं। इंतकॉक्स या 120 टैबलेट भूजन के साथ या बिना भूजन की ये इसे लिया जा सकता है। लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए। इंतकॉक्स या 120 टैबलेट नौन स्टेरोइड एंटी इंफलिमेटरी ड्रग यानि की एंसेड है। इन्हे कॉक्स दो इन्हिबिटर के नाम से भी जाना जाता है। यह दर्द और सूजन यानि की लालिमा और सूजन के लिए जिम्मेदार कुछ रासायनिक संदेशवाहकों की रिहाई को रोक कर काम करता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।